हेलो फ्रेंड गुड मॉर्निंग मॉस्ट वेल्ग माई यूट्यूब चैनल आप सब को अपने टेक्निकल गुपता के चैनल पर फिट से एक बार स्वाइब करता हूं हमारे पास समसम की टॉप लोट वासिंग मसीन है जो की कश्मर की यह तिकायता है कि मैं जब भी कपड़ा साफ नहीं होते जब मैं कपड़े को धोता हूँ तो हमारा कपड़ा मतलब गंदा ही रहता है साफ कभी भी नहीं होता है तो इस प्रेसर ज्यादा आएगा देखिए यह फिल्टर बहुत ही ज्यादा गंदा है फिल्टर को कैसे निकाला है वैसे ही आपको भी निकालना होगा चलिए छोटी सी बात है अब मैं चलता हूं टॉपिक की तरफ तो मैंने क्या बताया था कि कपड़े जब भी ढूलता है कस्टमर तब पहुत ही ज्यादा हमारे कपड़े गंदे हो जाते हैं साफ तरीके से दूलते नहीं देखिए हमारी मशीन इस्पिन मास रेल्स वगारा सब कुछ हो रही है एक बार मैं आन करके कांटिनू जैसे मैं आपको बताता हूं हमारी मशीन में के बाद एक ही प्रॉब्लम है ज इस्ट्रा लोपे लगा दिया हूं पानी लेने के लिए तो प्लीज प्लीज में आपको एक चीज और बताना चाहता हूं अगर हमारी वीडियो पसंद दर तो लाइस सब्सक्राइब कमेंट करना मत भूलेगा अगर आप पूरी वाच करेंगे हमारी वीडियो को तो आपको जरूर आपकी problem की solution मिल जाएगी पूरी लाच टक वीडियो को वाच किजेगा तो मैंने आपका पानी का टूटी बन कर चुका है प्लक आउट कर चुका है मैं पर शेटर कोलता हूं यह गोलवला जो चक्का होता है उसको सबसे पहले खोलूंगा इसमें क्या problem है कि बहुत ही ज्यादा कप्रे जब धूरते हैं तो गंदा होता है तो आपको करना क्या है वाई सेम्प्रोसेस आपको यह पाल सेटर को आपन करना है थोड़ी सी दिक्कत होगी टॉप रॉट वासिमसिंग में क्योंकि चार साल से हमारी वासिमसिंग कभी खुटी नहीं है तो इसको निका को बहुत ही ज़्यादा गंदे हो चाहा चाहा साल से सर्विश नहीं होई इस वासिंग मसीन को इसको कैसे साफ किया जाए हाथ से साफ नहीं होगा ये ब्रस से भी साफ नहीं हो सकता क्योंकि इतनी ज़्यादा मिट्टी कंकर इसमें मशीन पर है कि आप लोग तो दूर भाग ज सर्विस करना है यह हम जो आपको डी इसकल दिखाएं इसको सबसे लाइश्ट एंगल में बताऊंगा कैसा डी इसकल को यूज़ किया जाता है वासिल में को सर्विस में तीन महिने में डी इसकल यूज़ किया जाता है अगर आप नहीं करते तो यह अभी आप जो मशिन देख में यही हाल होगा मशीन का डी इसकल ज्यादा जरूरी है और यह देखिए इसको आपको थोड़ा सा पेटका सेया नुक्यलिय चीज़ से इसको रफ करना होगा वासिंग में जैसे मैं इस समय रफ कर रहा हूं आप हास से कभी भी पूरी वर्षिंग मशीन को साफ नहीं कर सक है इसको मैं एक कैमिकल बताऊंगा वह थोड़ी सी वीडियो हमारी किस प्रकार कमेंट में जरूर बताईएगा अगर अच्छी लगे तो प्रीस लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा थोड़ा बहुत आपको ऐसे हास से क्लीन कर देना हो देखिए कितना ज्यादा डश्ट निक है उसके बाद इसमें कौन सा कैमिकल कैमिकल बहुत ही इंपोर्टेंट चीज है मैं अभी आपको दो से तीन सेकंड में मैं उसको भी दिखा दूँगा पहले इसको थोड़ी बहुत मैं हास साफ कर लेता हूं कि बहुत ज्यादा गंदी है और यह फिल्टर फिल्टर ही बहु बात्रूम क्लीनर एसीड है बात्रूम क्लीनर एसीड है ब्व menu क्लीनर गापको नहीं लेना है थो आपकी वाक्तिम मदीन खराब हो जाएगी बहुत ही नंवर्मल वड узна • बात बात्रूम क्लीनर आता है 40-50 उरुपए के बीच में लीच है देखिए आपको करना क्या जैसे मै एक वाशी मशीन को क्लीन करके बताया जा सेमी आटोमेटिक वैसे ही सेमी में नहीं फुली में भी करनी है देखिए इसको मशीन के अंदर डालने के बाद 15-20 मिनट तक इस मशीन को आपको छोड़ देना हो सबसे पहले एसी डालने से पहले आप मुझ को कवर कीजेगा आप मुझ में मास्क वगारा पहन लीजेगा क्योंकि बहुत ज्यादा इसकी इसमेल जो है बहुत ज्यादा विका है आपको मैं 15-20 मिनिट के बाद मशीन के पास आया हूँ और देखे यह अब भी भी गंदगी निकल लए है इस मशीन को भी मैं थोड़ी से और टाइम लूँगा इसमें भी मैं डाल देता हूं डिटर्जन वाले बॉक्स में भी इसमें भी बहुत ज्यादा डश्ट है अब इस में बेख इसी परिकार आपको इसी यूज़ करना है इसी करण से हमारी जो वासि मशीन हैं कपड़े साफ तरीके से नहीं धो पाते हर महिने अगर आप चाहते हैं आपकी वासि मशीन अच्छी के से कपड़े धोएं तो हर महिने आप हार्बिक का यूज़ Темरी या केल का यूज़ कीज़े जो मैंने आपको अभी तक वीडियो में नहीं बताया हूं कैसे यूज़ करते हैं वह लाश्ट में बताऊंगा वह थोड़ी सी अलग किसम का पॉर्डर है मैं लाश्ट में वीडियो मताऊंगा और इतना ज्यादा इसमें डश्ट भरा हुआ इतना ज्यादा द्रश्ट भरा हुआ कि मैं इसमें आपको लाश्ट आऊंगा कि कितना ज्यादा डश्ट है और पहले तो मैं इसको पहले क्लीन करूंगा मैं वासिंग मसीन भी क्लीन करूंगा प्लसिक्टर भी क्लीन करूंगा कि इसको इस्पिन करूंगा वास करूंगा लेकिए यह अब थोड़ा बहुत ज्यादा हमारे सर्विस क्लीन हो चुकी है तब इसके लिए वाली बॉक्स भी इसको भी डिटरजन बॉक्स भी बाहर मैं निकाल के लग लेता हूं आप भी जानते हैं हाथ से यह तो होगा ही नहीं यह कोई कैमिकल या एसिड वगएरे से ही होगा तेखे कितना ज्यादा मैंने तुड़ा सा सजाब एसिड डाला है और बहुत ही आसानी तरीके से हमारा यह जो इसका डश्ट है वासी मसीन में मिट्टी बगएरा है वो पूरिश साफ हो जाएगी आप अभी वासी मसीन में आपको दिखाऊंगा एदम न्यू जैसे डाइमंड चमकता है इस प्रकार आपका वासी मसीन चमकेगा आप इसमें हार्पिक का भी यूज कर सकते हैं बट यह हार्पिक से नहीं जाता इसलिए मैं एसिट का उप्यूग किया हूँ देखिए और इसको आप बहुत करना पड़ाएगा क्योंकि इस फिल्टर में बहुत जादा यह आपको अगर साफ नहीं होता तो काफी वाल को यह फेटर एसिट से भी साफ नहीं होता इतना ज्यादा गंडी हो जाती है तो यह अब फिल्टर इसको चेंड कर सकते हैं कि मैं कपरा साफ करने वाला ब्रस से इसको थोड़ा सा घिस दूंगा तो आपके पास वायर वाला टार वाला ब्रसों उससे भी साफ हो जाएगा यह देखिए अब मैं इस मशीन में आता हूँ उसको छोड़ देता हूँ पूलने के लिए आप इसको देखिए बहुत ज्यादा र ब्रस सब्वाहिव हैं फोड़ा सा पानी डालोगा आप दे एक रिध॥ यह आपको जोगी आपको पाई डाला हूं वाइट वाइट तुरा अजताम साफ हो गया जैसे पहले था उससे कई गुना अच्छी हमारी वासिंग मशीन हो गई है अब मैं इसको वाटर पे सेलेक्ट कर दूँगा वास पे स्वरी इस्पिन पे मैं सेलेक्ट करना जा रहा हूं इस्पिन पे करने के बाद मैं इसका पानी बाहर निकालूँगा पानी भर जाएगा इसको साफ करूँगा इची जोर ध्यान रखिएगा जब आप इस मशीन को सर्विस कर रहे हो तो आपका हो सकता है वासिंग मसीन का जो पीछे वाला ड्रेन वाल्व हो उसमें जाके कच्छडा बैढ जाए और आप दुबारा जब आप सर्विस मतलब आप कप्रे को दोने लगे तो आपका पानी कांटिन्यू निकल सकता है तो मैंने एक वीडियो और बताया है कि आपका जब अगर ड्रेन वाल्व से पानी निकलता रहे कांटिन्यू या ना निकले तो इसका जो डश्ट होता है ड्रेन वाल्व में जाके बैट जाता है उसको कैसे क्लियर करेंगे मैं नेक्ट पिछला मैंने एक वीडियो इसका बनाय क्लिया यह हूं उसी में आप चेक कर सकते हैं कि कैसे वो भी साफ हो आभी तो हमारा प्रफेक्ट निकल ला ला लेकिए वारा पाने प्रस टिक लाए कोई दिकत नहीं होई कोई इस्षू नहीं हो इसी दिक्षिया मारी वासिंग मेशीन दूंहीं चक गई है तो समसंग भाक और आपको लग रहा है अभी वासिंग मसीन और गंदी है तो आप अब दुबारा से एसी डाल के कुछ मिनट तक उसको छोड़कर बाहर चले जाएए उसके बाद 15-20 मिनट बाद इसको भी साफ कर तकते हैं वैसे हमारा 80% वासिंग मसीन क्लीन हो चुका है और मैं इस्पिन मोट पे लगा चुका हूँ अब पानी हमारा बाहर निकल रहा है बताया मैंने कि आपका जो पानी अगर आप वासिंग मसीन क्यों सर्विस कर लेते हैं तो आपका जो पानी है वो ड्रेन वाल्व में फर्ष सकता है यह ध्यान रखिएगा होता है कई बार हो सकता है आप लखी हो आपका पानी निकल जाए आपका कच्णा ड्रेन वाल्व में से ही निकल जाए लेकिन मैंने आपको बताया जैसे जेनवाल कोलने का मैं इससे पहले वीडियो में आपको बता तुकाऊँ देखिए अब भी कच्णा हमारे जो मशीन है उसमें निकल ला है लेकिन हमारे पास इतना लंबा वीडियो में बताऊंगा तो आप लोग भी बोरिंग मैशूश करेंगे इस वीडियो में इसलिए देखिए मैंने पॉल्सेटर को भी क्लीन कर दिया है पॉल्सेटर में इतना ज्यादा कच्णा निकला इतना टॉस्ट निकला आपके शामने हैं और हमारा पॉल्सेटर इतना नई मोडल का नई नए एक दम हो चुका है जैसे टाइमेंड चमकता हो जिस प्रकार निकाला था उसी प्रकार आपको लगाना होगा पॉल्सेटर वगेरा यह भी आप साफ कर सकते हैं जैसे मैंने बताया एक से इस समय मैं बताऊंगा तो टाइ ज्यादा नहों पासेटर को बैठाना है फिर फेंच को लगाना है फिर मशीन को चलाना है कप्रे नहीं नहीं चमकेंगे इसक्रू को टाइट करना है जैसे आप टाइट करते हैं जैसे ओपन किया था वैसे ही प्लीज अगर हमारे वीडियो पसंद है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना हमारे को लियाएगा फ्रेंड अभी पिक्चर बाकी है लाइक डिटर्जन पॉस्केल पॉडर है उसको कैसे यूज़ करेंगे टब क्लीन कैसे होता है अब यह देखिए मैं इस्पिन और वास्प करके देखूंगा इस पर मैं पानी लेके आपको पानी लूँगा फिर निकाल लूँगा फिर दिखाऊंगा आपको पानी भी हमारी पहुती देखिए पानी हमारी कितनी रफ़तार से आने लगा पहले हमारा स्लो आ रहा था पानी अब इतना रफ़तार से आने लगा जैसे कि हमारी न्यू मिचीन हो तोड़ा था दूल मुटी होगे इसको साफ कर लेता हूं देखे एक्ट्रावास फुली मसीन चल गई है कांटीनियू और किती रफ़तार से चल रही है अब कश्टमर की एक भी सिकायत नहीं आएगी कि हमारी वासी मसीन में से कचड़ा आ रहा है कपर नहीं दूलना है डी इसकेल कैसे यूज़ करना है सबसे पहले अगर आपके मशीन में टप क्लीन को आप्सन है डे तरहें में फ़ेकर नोच गोँगना यूज़ करें करिका सबसे अगुज़ करना है यूज़ करना है यूज़ को इसकेल के महले शाद में 1 मोसीन डाल देना है इस में Japanese पेसे यूज़ करना है अब पूरे पॉर्डर को डालना है हमारी वाक्ति मसिन बहुत ज़्यादा गंदी है तो इसलिए मैं इसको दो डी इसकल पॉर्डर यूज़ करूंगा डो पैकिट्स आप बेच टब क्लेन का उप्सन है टब क्लेन पे जाकर पानी लीजेगा पानी लेने के बाद ऐसे डी इसक करके मसीन को अन कर देना है हमारा मैंने दो पैकेट्स किया क्योंकि बहुत ज़्यादा हमारी गंदी मसीन इसलिए मैंने दो पैकेट्स किया डी इसकल से यह होता है इसके जो अंदर का टब है वह एद्दम क्लीन हो जाते हैं डी इसकल इसी प्रकार यूज होगा डी इसकल हर तीन मेहने में यूज करना चाहिए अगर यूज करते हैं प्रॉपरली तो आपकी वासिंग मसीन बहुत ही बढ़िया वर्क करेगा कपड़े बहुत ही साफ सुत्रे धुल कर वापस होंगे आपकी कपड़े नहीं तो कस्टम प्लीज एक बार मैं फिर से आपको लाश्ट पार कहना चाहता हूं प्लीज प्लीज अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलेगा फ्रैंड मशीन को मैं ऑपरेट होने दूंगा क्योंकि ये दो घंटे वासिंग मसीन कांटीनियू चेले झाल